नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, स्वागत है आपका आपके प्यारे YouTube channel ace of the race pathshala में। और आज हम कवर करने वाले अपने फर्स्ट ऑफ july 2020 के सारे के सारे डेली Current Affairs. उससे पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए, अगर आपको चाहिए इस वीडियो की पीडीएफ तो हमारा telegram channel ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे दिया है, और करिए हमारा facebook page लाइक। ठीक है दोस्तों, और इसी की एक MCQ video आती है आपकी अराउंड 12 आपको मिल जाया करेगी रोज, और उसकी पीडीएफ भी हमारे telegram channel पर अपलोड हो जाया करेगी। आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आपने पूरे दिन में Current Affairs कितना रिटेन किया और कितना नहीं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। तो हमारी जो फर्स्ट न्यूज़ निकल कर आती है दोस्तों, क्या न्यूज़ निकल कर आती है? नेशनल डॉक्टर्स डे को लेकर। किसको? नेशनल डॉक्टर्स डे को लेकर, जो कि सेलिब्रेट किया गया आपका फर्स्ट ऑफ july का, फर्स्ट ऑफ july किस लिए? To mark the importance of doctors hold in our life. तो दोस्तों जो भी डॉक्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, आपकी लाइफ बचाते हैं एक तरीके से। उससे पहले तो आप योगा कीजिए तो आपको डॉक्टर की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, बट अगर इन केस आपको डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है तो दोस्तों भगवान का दूसरा रूप बोला जाता है किसको, आपके डॉक्टर्स को। और दोस्तों उनको बोलना भी चाहिए, 5 साल बेचारे मेहनत करते हैं, फिर उसके बाद डॉक्टर बनते हैं और इतना सारा स्ट्रगल करते हैं अपनी लाइफ के अंदर। लोगों को लगता है बहुत ईजीली पैसा कमाया जा सकता है डॉक्टर बन के, बट इतना ईजी नहीं होता। तो जो डॉक्टर की इंपॉर्टेंस है ना हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं अपनी, नेशनल पोस्टल वर्कर्स डे। तो दूसरे आपके जो इंपॉर्टेंट पर्सन होते हैं वो कौन होते हैं आपके? पोस्ट मास्टर्स या फिर पोस्ट वर्कर्स, जो कि पोस्टल ऑफिस में काम करते हैं आपके। तो नेशनल पोस्टल वर्कर्स डे कब मनाया जा रहा है? फर्स्ट ऑफ july, यानी कि आज ही के दिन इसको सेलिब्रेट किया जाना है। तो दोस्तों इसको सेलिब्रेट करते क्यों हैं? टू, टू thank, क्या फर्स्ट तो आपको thank you बोलना है उनको। अगर आप आपका कोई पोस्ट आए या फिर लेटर आए तो अपने पोस्टमैन को thank you जरूर कहिए, उसके बिना उसको जाने मत दीजिए। Appreciate all man and women, तो सारे के सारे जितने भी वर्कर्स हैं, चाहे वो मैन हो या फिर विमेन हो, who work consistently and diligently to deliver all our mail and packages. तो दोस्तों जो भी आपकी डिलीवरी करता है मेल और पैकेजेस की, तो उसको thank you बोलना है आपने और उनके वर्क को क्या करना है, अप्रिशिएट करना है। तो उनसे पानी तो एटलीस्ट पूछ लिया करो। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अपनी नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ क्या है दोस्तों? नेक्स्ट न्यूज़ आपकी श्री धर्मेंद्र प्रधान जी को लेकर। अब ये जो श्री धर्मेंद्र प्रधान है, इन्होंने क्या किया, चेयर सा वेबिनार। दोस्तों इन्होंने एक वेबिनार को चेयर यानी कि होस्ट किया to discuss ways to enhance steel usage. तो दोस्तों आपका जो स्टील यूसेज है, क्योंकि ये स्टील मिनिस्टर भी हैं आपके, तो इनका बनता है कि अपने स्टील यूसेज को या फिर उसकी जो प्रोडक्शन है उसको एनहेंस करें। तो क्या इसका टाइटल था इस्पाती इरादा। क्या दोस्तों इस्पाती इरादा, कहीं पे आपको स्पेस नहीं मिलेगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने स्पेस इसमें ऐड किया है। तो दोस्तों क्या इस्पाती इरादा, enhancing steel usage with focus on construction. दोस्तों किस पे फोकस करना है आपको, कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पे। दोस्तों जितने भी कंस्ट्रक्शन के काम होते हैं सबसे ज्यादा स्टील वहीं पे यूज होता है। आपने घर बनाया, उसके अंदर सरिये लगाए, सरिये के बाद आपने क्या लगाया, गेट लगाया, गेट के बाद क्या लगाया, अपनी रेलिंग्स वगैरह लगाई, तो ग्रिल वगैरह जो आप यूज़ करते हो तो वो किस चीज़ की बनी होती है, या फिर आयरन या फिर स्टील। तो अब ज़्यादातर लोग किसको प्रेफर करते हैं, अब स्टील को प्रेफर कर रहे हैं क्योंकि वो रस्ट नहीं होता जल्दी से। और दोस्तों गैल्वनाइजिंग रिबार प्लांट लगाया, कहाँ पर लगाया, पंजाब में लगाया शायद, वहीं पे लगाया ना, तो कमेंट सेक्शन में लिख कर बताओ, हाँ जी वहीं लगाया, ठीक है। तो to promote appropriate usage of steel, किस लिए कि जो स्टील है उसका अप्रोप्रिएट यूसेज हो, ना कि उसकी वेस्टेज की जाए या फिर उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जाए। तो दोस्तों किसी भी रिसोर्स को हमने क्या सस्टेनेबली यूज़ करना है, कैसे सस्टेनेबली यूज़ करना है। तो आगे बढ़ते हैं, टू ड्राइव इंक्लूसिव डेवलपमेंट, तो सबका विकास हो। अब ये नहीं कि सौ रुपये रखे हैं तो आपने अपने घर में सौ के सौ खर्च कर दिए, बाकी के जो चार मेंबर बचे उनके लिए कुछ बचा ही नहीं। तो दोस्तों वो होता है आपका इंक्लूसिव डेवलपमेंट, कि आप सबको क्या दो, इक्वल पार्टनरशिप दो कि आप भी अपना डेवलपमेंट कर सकते हो विद सस्टेनेबिलिटी, और सस्टेनेबिलिटी भी होनी चाहिए। अब नेक्स्ट है will set up a working group. दोस्तों एक वर्किंग ग्रुप बना जाएगा to monitor the usage of steel across country. तो दोस्तों ध्यान रखना कहीं से वर्किंग ग्रुप आ गया और आप स्टील का वेस्टेज करें तो आपको पकड़ के ले जाएंगे, मजाक कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बट एक वर्किंग ग्रुप बना बनाया जाएगा जो कि क्या करेगा, मॉनिटर करेगा usage of steel across the country, पूरी कंट्री में स्टील का यूसेज कैसे हो रहा है। अब ये काम किस पे करेंगे, जो जो इनको स्टैट्स मिलेंगे उस पे ये काम करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों, समझ आई इतनी बात। अब आपके हैं श्री धर्मेंद्र प्रधान। तो दोस्तों ये आपके minister of petroleum and natural gas, क्या है minister of petroleum and natural gas. कल इन्होंने क्या और क्या इनॉग्रेट किया था या फाउंडेशन स्टोन रखा था किस चीज़ का, वो भी कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ। और आपके मिनिस्टर ऑफ स्टील, और ये कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी से है, ये आपके देवगढ़ उड़ीसा से। कहाँ से, देवगढ़ उड़ीसा। फोटो देख लो, ये कौन है आपके श्री धर्मेंद्र प्रधान, बहुत फेमस हो चुके हैं, ये रोज आते हैं हमारी न्यूज़ पे तो ये इसलिए खुश रहते हैं। और ये कह रहे हैं आप नीचे ये जो बटन है, ये जो बटन है ना, इसको प्रेस करो और चैनल को कर दो सब्सक्राइब, वीडियो को कर दो लाइक और शेयर। दोस्तों अपने फ्रेंड्स को भी बताओ, एक अच्छा चैनल स्टार्ट हुआ है तो हमारे एफर्ट्स को भी वैल्यू करो आप और हमारे चैनल को और आगे बढ़ाओ। चलिए, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना कुछ नहीं है हम। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनबीआरआई, दोस्तों जो आपका एनबीआरआई है उसने स्टैब्लिश करा है एडवांस्ड वायरोलॉजी लैब। दोस्तों क्या वायरोलॉजी लैब क्या होती है, जहां पर आपके वायरसेस की स्टडी की जाती है, आपकी वैक्सीन्स बनाई जाती है, ये सब क्या होती है, वायरोलॉजी लैब के काम होते हैं ये सारे। फॉर कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग, तो दोस्तों आपकी जो कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग है उसके लिए आपकी वायरोलॉजी लैब बनेगी, ठीक है। तो एनबीआरआई क्या है, नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट क्या है आपका, नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका एनबीआरआई क्या है दोस्तों, एनबीआरआई। और ये है कहाँ पर, ये है आपका लखनऊ में। अब इसके जो बायोसेफ्टी लेवल है वो स्टैंडर्ड कितना है इसका, थ्री। तो दोस्तों थ्री का है, बट जो आपके क्या कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग के लिए चाहिए वो कितने चाहिए, टू, ठीक है। लेवल टू की टेस्टिंग, लेवल टू चाहिए किसका, बायोसेफ्टी लेवल का, बट इनके पास क्या है, लेवल थ्री अवेलेबल है। तो ये सेफ लैब है किसके लिए, आपके कोविड नाइन्टीन के टेस्टिंग के लिए। दोस्तों ये लेवल ऑफ टेस्टिंग इसलिए बनाने पड़ते हैं क्योंकि वायरस अगर आप टेस्ट कर रहे हो या फिर उसके ऊपर स्टडी कर रहे हो तो उसको हैंडल करना बहुत ज़रूरी होता है कि उसको सेफली हैंडल किया जाए, वरना क्या वो कंटामिनेशन क्या आपके जो लैब के असिस्टेंट्स वगैरह उनमें भी फैल जाएगा। तो उससे बचने के लिए बायोसेफ्टी लेवल्स को इंश्योर किया जाता है। अब biosafety levels are assigned to a facility depending on the pathogen it deals with. तो दोस्तों अगर किसी लेवल का वायरस है तो उसके लिए एक लेवल असाइन किया, जैसे आप कोविड नाइन्टीन है इसके लिए लेवल टू असाइन किया हुआ है, तो इसके लिए जो फैसिलिटी है उसको बायोसेफ्टी लेवल टू में कंप्लायंस करना ही करना पड़ेगा, वरना उसको टेस्टिंग का जो लाइसेंस है वो नहीं मिलेगा। अब उससे ऊपर अगर लेवल थ्री का कोई वायरस है उसको टेस्ट करने के लिए आपको लेवल थ्री चाहिए, तो ऐसे ही वायरसेस को अलग अलग लेवल में डिफाइन किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते तो दोस्तों उससे पहले द ग्रेट बनियान ट्री की फोटो देख लो। दोस्तों ये Guinness book of world record में इसका नाम दर्ज है। अब ये कौन से इंस्टीट्यूट में वो आपको बताना है। ये एक ना एक आपके बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट में, अब वो कौन से इंस्टीट्यूट में आप बताओगे, या बिहार में है तो बिहार में बताओ, और बाकी कोई स्टेट है अगर उसके अंदर है तो उसके अंदर का स्टेट भी बताना है आपने कि ये कौन से स्टेट में है। देख लो यहाँ पे लिखा भी है Guinness book of world record में इसका नाम है। किस लिए? इसकी मैसिव कैनोपी के लिए। किसके लिए? इसकी मैसिव कैनोपी के लिए। दोस्तों पिक्स जो लगती है ना, ये आपको और आपकी नॉलेज को एनहेंस करने के लिए लगाई जाती है, आपका लेवल बूस्ट करने के लिए कि आपको कोई ना कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल जाए इनसे भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। India World Bank signs loan. अब आपका जो इंडिया और वर्ल्ड बैंक है, इन दोनों ने मिलकर क्या एक लोन साइन करा है इसमें, और बीच में कौन था? ये आपकी तमिलनाडु गवर्नमेंट थी। कौन थी? Tamil Nadu government. Loan agreement for housing sector. दोस्तों किसके लिए? हाउसिंग सेक्टर के लिए, आपका अफोर्डेबल हाउस सबको मिल जाए उसके लिए इन तमिलनाडु। किसके अंदर? तमिलनाडु स्टेट के लिए है पर्टिकुलर। तो आप स्टेट एग्जाम दे रहे हो, यूपीएससी एग्जाम दे रहे हो, bank exam दे रहे हो, SSC का एग्जाम, चारों चारों के चारों एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो लोन फॉर टू प्रोजेक्ट, दोस्तों कितने प्रोजेक्ट के लिए? दो प्रोजेक्ट के लिए लोन दिया जा रहा है। फर्स्ट लोन है आपका डॉलर टू हंड्रेड मिलियन का। कितने का? डॉलर टू हंड्रेड मिलियन। और इस प्रोजेक्ट का नाम है first Tamil Nadu housing sector strengthening programme. दोस्तों फर्स्ट इसके नाम में ही लगा हुआ है, ठीक है। तो first Tamil Nadu housing sector strengthening programme, तो इसको कितने दिए गए आपके? डॉलर टू हंड्रेड मिलियन। वो तोड़ के भी पूछ सकता है इस आंसर को, या फिर एक इकट्ठा पूछ सकता है। तो आपको पता होना चाहिए टोटल कितने का, 250 मिलियन का, और बाकी तोड़ तोड़ के देखोगे तो कितने का, 200 और 50 मिलियन का, ठीक है दोस्तों। सेकंड आपका Tamil Nadu housing and habitat development project. क्या आपका Tamil Nadu housing and habitat development project. अब ये दिया किस लिए गया? To strengthen the states housing sector policies. जो आपकी हाउसिंग सेक्टर पॉलिसीज हैं तमिलनाडु के लिए, उनको और एनहेंस स्ट्रेंथ देने के लिए इस लोन को प्रोवाइड करवाया गया है, ठीक है दोस्तों। इंस्टीट्यूशन एंड रेगुलेशन, तो आपका जो हाउसिंग सेक्टर है ना उसको बहुत ही ज़्यादा बूस्ट करने वाला है ये लोन आपका। तो वर्ल्ड बैंक के कुछ स्टैटिक फैक्ट देख लो दोस्तों। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए। क्या है? Washington DC USA. Foundation day क्या है इसका? जुलाई 1944 इसका फाउंडेशन ईयर है। प्रेसिडेंट है इसके डेविड मलपास। प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मलपास। एमडी और सीएफओ कौन है इसकी? अंशुला कांत। कौन है? अंशुला कांत जी। और ये जो फोटो दिख रही है ना, ये कौन है आपकी? ये आपकी प्यारी अंशुला कांत जी। तो एस्पिरेंट्स आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट न्यूज देखते हैं।
संजय कुमार, दोस्तों नाम याद रखना संजय कुमार, महाराष्ट्र का स्टे, स्टेट एग्जाम देने वाले हो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यूपीएससी दे रहे हो तो भी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों जितनी भी न्यूज़ है आपकी एग्जाम ओरिएंटेड लेके आए हुए हैं, कोई भी न्यूज़ ऐसी फालतू नहीं है कि आपको पढ़ के ऐसा लगे कि एग्जाम में नहीं आएगी। जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है सब बहुत मेहनत करके कंपाइल की गई है आपके लिए। तो जो आपका संजय कुमार है, इनको क्या take charge as new Maharashtra chief secretary, क्या बने ये महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी। दोस्तों ध्यान रखना कौन बना है, संजय कुमार बने आपके महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी। कौन बने हैं, संजय कुमार बने आपके महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी। जो आपके कुमार है इनको इन्होंने सक्सीड किया किसको, अजय अजय मेहता को। अजय मेहता है, ये पहले क्या थे आपके चीफ सेक्रेटरी, बट ये अब क्या बन गए हैं, ये बन गए role of principal adviser to chief minister Uddhav Thackeray. तो ये उद्धव ठाकरे के प्रिंसिपल एडवाइजर बन गए। क्या बन गए, प्रिंसिपल एडवाइजर। और दोस्तों ये फर्स्ट बने हैं क्योंकि ऐसी कोई पहली पोस्ट महाराष्ट्र में थी नहीं आपकी प्रिंसिपल एडवाइजर की। तो अब जो पहले बने हैं ना वो कौन है आपके, अजय महतो। अजय महतो बने आपके कौन, आपके principal adviser to CM Uddhav Thackeray. और ये आपके अजय महतो, कौन है, अजय महतो। तो आपके महाराष्ट्र के कुछ स्टैटिक फैक्ट देख लो। ओके साउंड। तो इसका फॉर्मेशन डे है फर्स्ट ऑफ मे 1960। कितना है दोस्तों, फर्स्ट ऑफ मे 1960 आपका फॉर्मेशन डे है। किसके लिए, महाराष्ट्र के लिए। किसके लिए, महाराष्ट्र के लिए। याद रखना सीएम कौन है आपके, उद्धव ठाकरे जी। कौन है, उद्धव ठाकरे जी आपके सीएम है किसके, महाराष्ट्र के। गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी जी। फोटो बहुत बार दिखा चुका हूं तो आज नई फोटो लेके आया हूं किसकी, अजय मेहता की। आपकी कैपिटल है मुंबई। कैपिटल क्या है, मुंबई है। डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर 36, कितने डिस्ट्रिक्ट है, 36 डिस्ट्रिक्ट है। एरिया कितना है, 307 यानी कि three lakh seven thousand seven hundred thirteen square kilometre. याद रखना कितना, three lakh seven seven thousand and seven hundred thirteen square kilometre. और एरिया वाइज रैंक करता है आपका 13। क्या आपका महाराष्ट्र रैंक करता है 13 एरिया वाइज। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। महाराष्ट्र की है ये भी, महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल वीक। दोस्तों क्या महाराष्ट्र का agricultural week to begin on July 1। तो दोस्तों जुलाई 1 से स्टार्ट होने वाला है और कब खत्म होगा दोस्तों, एक वीक बाद खत्म होगा जब वीक लिखा है इसके ऊपर। ठीक है, कॉमन सेंस की बात है, रीजनिंग करते हो ना तो लॉजिक्स अपने स्ट्रॉन्ग रखो, तो प्रेजेंस ऑफ माइंड आपकी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। तो ये है किस लिए, एम्स एट अपडेटिंग। अब क्या अपडेट करना है, क्या फार्मर्स अबाउट मॉडर्न टेक्नोलॉजी। अब फार्मर्स हैं उनको क्या अवेयर किया जाएगा मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो यूज हो रही है आजकल आपके फार्मिंग सेक्टर के अंदर। ठीक है, being used in the agriculture sector to boost crop production, जिससे कि वो उन टेक्नोलॉजीज को यूज करें और क्रॉप प्रोडक्शन आपकी बढ़ा पाए। ठीक है दोस्तों, ये कौन सा द्वार है, ये कोई सा द्वार है आपके कहाँ पर, महाराष्ट्र के अंदर। महाराष्ट्रियंस को तो पता होगा ये कौन सी जगह, आप घूमने भी गए होंगे तो आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में हमें नाम लिखकर बताओ इसका ये कौन सा द्वार है। तो July 1 is celebrated at कृषि दिन। दोस्तों कृषि दिन या फिर कृषि दिवस के रूप में मनाया जाता है जुलाई 1 को, कहाँ पर, आपके महाराष्ट्र के अंदर। कहाँ पर, महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं।
न्यूजीलैंड से न्यूज निकल कर आती है, न्यूजीलैंड कैंसिल। दोस्तों न्यूजीलैंड ने कैंसिल कर दिया आपका क्या 2021 एपेक। दोस्तों क्या एपेक समिट आपकी कैंसिल कर दिया, विल लीड इट वर्चुअली, अब इसको वर्चुअली करा जाना है, ठीक है दोस्तों। तो न्यूजीलैंड के देख लो स्टैटिक फैक्ट, इतनी ही न्यूज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको कैंसिल कर दिया, जब होगी तब देखेंगे इसके बाकी के स्टैटिक फैक्ट, ठीक है दोस्तों। अभी देखते हैं न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड की कैपिटल आपकी क्या, वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है, वेलिंगटन। करेंसी है इसकी डॉलर, करेंसी क्या है डॉलर। प्राइम प्राइम मिनिस्टर कौन है इसकी, जकिंडा आर्डन। कौन है, जकिंडा आर्डन, और उनकी फोटो ये रही। ये कौन है आपकी, जकिंडा आर्डन है आपकी प्रेसिडेंट किसकी, न्यूजीलैंड के लिए prime minister, sorry prime minister slip of tongue है, सबसे हो जाता है, ठीक है। तो क्या आपकी प्राइम मिनिस्टर है किसके लिए, आपकी न्यूजीलैंड के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। ओला, दोस्तों ओला ऐप, ओला तो सुनी होगी ना आपने, कईयों ने बुक भी करी होगी और उसमें ट्रैवल भी किया होगा। तो जो आपकी ओला कैब, इसने क्या ads in app tipping feature, क्या इन ऐप टिपिंग फीचर इन्होंने ऐड किया अपनी ऐप के अंदर फॉर ड्राइवर पार्टनर्स। तो दोस्तों जो ड्राइवर्स हैं उनके लिए ये ऐप की जो ऐप का जो फीचर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर आप ट्रैवल करते हो किसके थ्रू, ओला के थ्रू, तो आप ड्राइवर को क्या दे सकते हो, टिप दे सकते हो with the information of Ola company. तो दोस्तों ओला वालों को पता रहेगा कि आपने कितनी टिप अपने ड्राइवर को दी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Will allow users to pay an additional amount to driver partners to express gratitude. तो दोस्तों उनको थैंक यू करने के लिए आप उनको टिप प्रोवाइड, दान नहीं दे रहे हो, टिप दे रहे हो किस लिए, उनको ग्रेटिट्यूड शो करने के लिए कि उन्होंने आपकी सर्विस की तो आपको अच्छा लगा, ठीक है दोस्तों। अब ये ओला, ओला का फाउंडेशन डे क्या है, थर्ड ऑफ दिसंबर 2019। क्या है, थर्ड ऑफ दिसंबर 2019 आपका ओला का फॉर्मेशन डे, ओला इंडिया का। सीईओ कौन है इसके, भविष्य अग्रवाल। कौन है, भविष्य अग्रवाल। हेडक्वार्टर आपका बैंगलोर, हेडक्वार्टर क्या है, बैंगलोर। क्या है आपका हेडक्वार्टर बैंगलोर, किसके लिए, ओला के लिए। ये कौन है आपके, भविष्य अग्रवाल है। कौन है, भविष्य अग्रवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। India accounts for 45.8 million of the world's missing females. दोस्तों कितनी बैड न्यूज है, कितनी 45.8 मिलियन फीमेल्स मिसिंग है आपके इंडिया के अंदर, ठीक है। यूएन की एक रिपोर्ट है उसने ये बताया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों बहुत बैड न्यूज है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंडिया हैज 45.8 मिलियन केसेस, कितने cases, 45.8 million cases out of कितने, 142.6 मिलियन। दोस्तों कितने परसेंट हो गए जल्दी से, 33% अराउंड आपके इंडिया के केसेस, उससे भी ज़्यादा है, 36% अराउंड होंगे। इतने केसेस आपके अकेले इंडिया में टोटल वर्ल्ड के। तो इतनी फीमेल्स मिसिंग है हमारी, तो इतनी फीमेल्स मिसिंग है। अब ये स्टेटेड कौन सी रिपोर्ट थी, the state of world population report. क्या, the state of world population report. क्या कौन सी रिपोर्ट थी आपकी, state of world population report. और इसको रिलीज किया यूएनएफपीए ने। किसने, यूएनएफपीए ने। किसने दोस्तों, यूएनएफपीए ने इसको रिलीज किया है। अब आपका यूएनएफपीए क्या है, United Nation Fund for Population Activities. क्या, United Nation Fund for Population Activities, ठीक है दोस्तों। नाम याद रखना, फुल फॉर्म याद रखना, पूछी जा सकती है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल ये इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर ये बाई चांस उसकी सटक गई, किसकी? एग्जामिनर की, आपकी नहीं, एग्जामिनर की सटक गई तो आपसे पूछ सकता है कि यूएनएफपीए की फुल फॉर्म क्या है। तो इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए। क्या है? न्यूयॉर्क यूएसए इसका हेडक्वार्टर है। फाउंडेशन ईयर क्या है इसका? 1969। फाउंडेशन ईयर क्या है? 1969 इसका फॉर्मेशन ईयर है। अब देख लो यूएनएफपीए का क्या आपका वेब एड्रेस क्या है, W W dot U N F P A dot O R G. वहां जाकर आप इस न्यूज़ को चेक कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको ऑथेंटिसिटी पे भरोसा नहीं है। वैसे तो आप बहुत अच्छे हो, आपको भरोसा होगा। तो दोस्तों आपके लिए एफर्ट्स किए जा रहे हैं, तो आप चैनल को करो सब्सक्राइब और वीडियो को करो लाइक। दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब मांगने का एम ये नहीं है कि हमें पैसा कमाना है यूट्यूब के थ्रू, बट आपको सपोर्ट करना है। अब जि-, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे उतना मोटिवेशन मिलेगा और उतना अच्छा कंटेंट हम लेकर आएंगे। और दोस्तों अगर आपको इसकी क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो वो आपको टिल 11 पीएम मिल जाया करेगी हमारे telegram channel पे, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक हमने प्रोवाइड किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। एनपीएस, जो आपका एनपीएस अकाउंट्स है। अब दोस्तों आपके जो पेंशन अकाउंट्स है उनको आप ओपन कर सकते हो किसके थ्रू? आपके ओटीपी बेस्ड ऑथेंटिकेशन के थ्रू आप उनको ओपन करवा सकते हो। तो एनपीएस आपका national pension system can be open. अब ये जो using one time password based authentication, अब इनको खोल सकते हो आप अकाउंट्स किसके थ्रू? अपने ओटीपी के थ्रू। अब ये इशू किसने कराया? आपका पीएफआरडी ने जो इशू कराया, क्या नोटिस, कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? पीएफआरडीए। क्या है? पीएफआरडीए। साउंड ओके? तो पीएफआरडी की फुल फॉर्म क्या है? Pension fund regulatory and development authority. क्या है दोस्तों? Pension fund regulatory and development authority. क्या? Pension fund regulatory and development authority. ठीक है दोस्तों, साउंड का इशू आ जाता है सुबह वाली वीडियो में, कल सुबह वाली वीडियो में आ गया था एमसीक्यू वाली में। तो अगर कुछ ऐसा है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर बता दी बता दीजिए कि हमारे को साउंड इशू आ रहे हैं, तो हम उसको रिजॉल्व कर देंगे। तो फाउंडेशन डे क्या है इसका? Twenty third of August two thousand three. क्या है? Twenty third of August two thousand three इसका फाउंडेशन डे है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? न्यू दिल्ली के अंदर। चेयरमैन है सुप्रतिम बंदोपाध्याय। कौन है चेयरमैन? सुप्रतिम बंदोपाध्याय, जिनकी हम फोटो लेके आए हैं। कौन है आपके? सुप्रतिम बंदोपाध्याय जी हैं। ठीक है दोस्तों, ये आपके चेयरमैन किसके लिए? पीएफआरडीए के लिए। किसके लिए? पीएफआरडीए के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एचएसबीसी म्यूचुअल फंड, दोस्तों जो आपका एचएसबीसी म्यूचुअल फंड है इसने लॉन्च किया क्या? HSBC focused equity fund launch किया है। किसने? ये कंपनी है, ये फंड नहीं है कोई, ये क्या है? एक कंपनी है, इसने लॉन्च करा है एचएसबीसी फोकस्ड इक्विटी फंड। ठीक है दोस्तों, an open ended equity scheme है। क्या है? एक ओपन एंडेड इक्विटी स्कीम है आपकी, will invest in maximum thirty stock across market caps, ये के है। ठीक है दोस्तों, क्या मार्केट कैप्स, तो 30 स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने वाले हैं कौन? एचएसबीसी म्यूचुअल फंड। अपनी कौन सी स्कीम के through? HSBC focused equity fund के थ्रू। ठीक है दोस्तों, एक फंड इन्होंने अपना ऑर्गेनाइज किया, उसके थ्रू ये क्या खरीदेंगे? अलग अलग कंपनीज की इक्विटी यानी कि शेयर्स खरीदते चले जाएंगे। अब एचएसबीसी म्यूचुअल फंड के सीईओ कौन है? रवि मेनन। कौन है आपके? रवि मेनन सीईओ किसके लिए? एचएसबीसी म्यूचुअल फंड के लिए। इसका हेडक्वार्टर है आपका मुंबई। कहाँ पर है? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। अब दोस्तों देख लो ये कौन है आपके? रवि मेनन। कौन है? रवि मेनन है। ये कौन है आपके? रवि मेनन। दिख रहे हैं आपको? साफ दिख रहे हैं बिल्कुल क्लियर।
ठीक है दोस्तों, अभी कह रहे हैं जो नीचे बटन है ना इसको दबा भी दो, प्लीज दबा दो फटाफट से, ठीक है। सब्सक्राइब करो चैनल को, अनसब्सक्राइब मत कर देना, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलो भैया आगे चलो। तो SBI म्यूचुअल फंड, दोस्तों आपकी SBI की सब्सिडरी है क्या, SBI म्यूचुअल फंड। एक दिन मैंने फोटो के अंदर दिखाया था आपके SBI के कितने सारे बिजनेस है, तो उनमें से एक है आपका SBI म्यूचुअल फंड। और आपका जो दमानी ग्रुप है, क्या दमानी ग्रुप है, पूरा नाम है राधाकृष्णन दमानी। इस ग्रुप ने क्या स्टेक खरीदे किसके अंदर, आंध्रा पेपर के अंदर। तो दोस्तों जो आपका आंध्रा पेपर है ये आपका पूरा का पूरा क्राइसिस में इस टाइम पे, और इसको किसने खरीद लिया, आपके SBI म्यूचुअल फंड ने। दोस्तों SBI हर एक बैंक, हर एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या नारायण देवता बन के आते हैं और उनको खरीद लेते हैं जैसे ही वो डूबने वाले होते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, अपना जो बिजनेस है उसको एक्सपेंड करते जा रहे हैं। जो आपके राधा कृष्णन दमानी, उन्होंने एक परसेंट से ज़्यादा शेयर खरीदे हैं। जो आपका SBI म्यूचुअल फंड है उसने नियरली एट परसेंट स्टेक खरीदे हैं। किसके अंदर, आपके आंध्रा पेपर्स के अंदर। किसके अंदर, आंध्रा पेपर के अंदर। ठीक है दोस्तों, न्यूज़ समझ आ गई, आगे बढ़ू। SBI का जो म्यूचुअल फंड है उसका फाउंडेशन डे क्या है आपका जून 1987, क्या है जून 1987। आपके सीईओ है अश्विनी भाटिया। कौन है, अश्विनी भाटिया। दोस्तों कौन है, अश्विनी भाटिया। इसके सीईओ है, हेडक्वार्टर है आपका मुंबई। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका, मुंबई के अंदर। ये कौन है आपके, अश्विनी भाटिया। कौन है, अश्विनी भाटिया। ठीक है दोस्तों, कौन है ये, अश्विनी भाटिया जी आपके। चलिए आगे बढ़े, पक्का, चलो। No purchase of China items on GEM. दोस्तों गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस क्या होता है, पिछली वीडियो में आपको क्लियर कर चुका हूं कि आपका कोई प्रोडक्ट है, आप उसको लिस्ट करोगे कहां पर, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पे जाकर लिस्ट करोगे, और कोई भी जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर कोई भी गवर्नमेंट अदर ऑफिस है वो आपकी जो कमोडिटीज है उसको खरीद पाएंगे कहाँ से, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस से। अब उसकी न्यूज़ क्या आई थी, उसकी न्यूज़ ये आई थी उसको कंट्री ऑफ ओरिजिन स्पेसिफाई करना पड़ेगा अपने प्रोडक्ट के लिए। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट उस पर अपलोड करते हो तो आपको उसका कंट्री ऑफ ओरिजिन स्पेसिफाई करना पड़ेगा। अब एक नई न्यूज़ निकल के आई है जो आपके रामविलास पासवान है, उसने उन्होंने क्या किया, डायरेक्ट ऑफिशियल्स किस लिए, to ensure not to purchase any made in China item. तो दोस्तों सारे के सारे ऑफिस को क्या ऑर्डर दे दिए गए हैं कि आप कोई भी मेड इन चाइना प्रोडक्ट नहीं खरीदोगे। कहाँ से, थ्रू गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस से या फिर किसी भी अदर रिसोर्सेज से, कहीं से भी आप कोई भी मेड इन चाइना प्रोडक्ट नहीं खरीदोगे। तो दोस्तों आप भी कसम खाओ कि आप भी कोई भी मेड इन चाइना प्रोडक्ट, अब जितने आ गए उतने तो आप खरीद लो, क्योंकि वो तो आपकी इंडियन इकॉनमी में आ चुके हैं ना, उसका पैसा तो चाइना को जा चुका। अब उनको खरीद लो जो प्रोडक्ट बच गए इंडिया के अंदर, आगे से सरकार पे दबाव डालो कि वो इनको इंपोर्ट ना करें बिल्कुल भी। ठीक है दोस्तों, अपना मेड इन इंडिया सबसे आगे होना चाहिए। अब तो आपके जो रामविलास पासवान है, ये कौन है आपके मिनिस्टर ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स। कौन है ये, मिनिस्टर ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स। कौन है दोस्तों, मिनिस्टर ऑफ कंज्यूमर अफेयर। ये और क्या है, minister of food and public distribution. क्या है, minister of food and public distribution. Constituency क्या है आपकी, हाजीपुर बिहार। सॉरी क्या है, हाजीपुर बिहार। क्या है इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी, हाजीपुर बिहार। दोस्तों ये कौन सा टेम्पल है जल्दी से बता दो। तो हमारे जो बिहारी बाबू होंगे, हमारे बेचारे बिहार के एस्पिरेंट्स जो बहुत मेहनत करके तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए पता होगा उनको ये कौन सा टेम्पल है। जल्दी बताओ कौन सा टेम्पल है।
तो ये बोध गया टेंपल है। तो हिप्पी पूरे for all the Bihari students. ठीक है दोस्तों, दोस्तों जो बिहार का टैलेंट है ना बहुत ज़्यादा, उसको अंडर एस्टिमेट कभी मत करना। जितने भी आपके आई ए एस हैं उनमें से ज़्यादातर कहाँ से आते हैं? आपके बिहार से निकल कर आते हैं। और बिहार का दोस्तों एक और फैक्ट बता देता हूँ आपको, जो फर्स्ट यूनिवर्सिटी लगी थी वो भी आपकी बिहार में लगी थी, इंडिया की। कहाँ पर लगी थी? बिहार में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आईआईटी मद्रास, अब आपका जो आईआईटी मद्रास इसने लॉन्च किया क्या? World first online degree diploma course in programming और डेटा साइंसेस। तो दोस्तों वर्ल्ड का फर्स्ट है तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है किसने लॉन्च किया। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन उठा के पूछ लेगा कि ये डिप्लोमा कोर्स फला फला डिप्लोमा कोर्स है, ये कौन सी आईआईटी ने लॉन्च किया। आपको चार आईआईटी दे देगा, आप वहाँ पे सिर खुजाना फिर बैठ के कौन सी आईआईटी थी। तो आईआईटी मद्रास कौन सी थी? आईआईटी मद्रास। तो दोस्तों याद रखना आईआईटी मद्रास ने लॉन्च किया है। किसने? आईआईटी मद्रास ने कोर्स, बस इतना याद रख लो, आईआईटी मद्रास ने कोर्स लॉन्च किया। इतनी भी बात याद रखोगे ना तो आपको वहां पर सब कुछ याद आ जाएगा। अब इन्होंने क्या लॉन्च करा है? बीएससी डिग्री और डिप्लोमा कोर्स। दोस्तों डिग्री का भी है और डिप्लोमे का भी कोर्स है, दोनों कोर्स इन्होंने लॉन्च करा है। एनीवन जिसने भी क्या पास कर रखी है ट्वेल्थ क्लास, वो इसमें एनरोल कर सकता है। ये एक ऑनलाइन कोर्स है, ठीक है, इसलिए फर्स्ट ऐसा कोर्स बना हुआ है। अगर वैसा हो तो वोकेशनल आप जाके वहां पर तैयारी कर लेते तो ये क्या फर्स्ट थोड़ी बनता फिर, ठीक है। स्पेशलिटी क्या है? ये ऑनलाइन कोर्स है। क्या है ये ऑनलाइन थ्री लेवल का कोर्स है, एक फाउंडेशन लेवल, फिर डिप्लोमा आता है, फिर डिग्री। तो इन तीन लेवल पे आप स्टडी कर सकते हो और student can opt at any level. आप कोई से भी लेवल पर जाकर एंट्री ले सकते हो और कोई से भी लेवल पर एग्जिट कर सकते हो। आपका थ्री लेवल कोर्स है, फाउंडेशन लेवल कंप्लीट करा एग्जिट कर जाओ, डिप्लोमा करा एग्जिट कर जाओ, नहीं करना तो डिग्री भी लो और फिर एग्जिट कर लो, ठीक है दोस्तों। टोटल ड्यूरेशन रहेगी इसकी थ्री टू सिक्स ईयर, कितने? थ्री टू सिक्स ईयर इसकी ड्यूरेशन रहने वाली है। थ्री आवर का एग्जाम होगा end of each course. Foundation level करा थ्री आवर का एग्जाम, डिप्लोमा करा थ्री आवर का एग्जाम, डिग्री करी तीन आवर का एग्जाम, कितना आसान हो गया, ठीक है। टोटल कितने कोर्स हैं इनके पास? थर्टी वन कोर्सेज अवेलेबल है। कितने? थर्टी वन कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है दोस्तों। और ये आपका आईआईटी मद्रास का कैंपस, क्या है ये आपका आईआईटी मद्रास का कैंपस। अब इसके आगे से निकलते बढ़ते जाओ तो देख लेना ये आपका आईआईटी मद्रास का कैंपस है और मैच कर लेना यही वाली फोटो थी या नहीं थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। साउंड ओके, ठीक। तो आपका जो वर्ल्ड बैंक है उसने अप्रूव करा है कितना? 500 मिलियन। दोस्तों दूसरा लोन है, पहला कौन सा था? 250 मिलियन का था, किसके लिए? तमिलनाडु के लिए। अब दूसरा लोन आ रहा है, याद रखना किसके लिए। तो आपका डॉलर 500 मिलियन का लोन किस लिए? For strengthening school education in India. किस लिए? Strengthening school education in India. अब ये असिस्टेंस प्रोवाइड कराई गई है किसके? आपके स्टार्स प्रोग्राम के अंडर। किसके अंडर? स्टार्स प्रोग्राम के अंडर। अब ये बेनिफिट करने वाला आपका 250 मिलियन स्टूडेंट्स को, कितने? 250 मिलियन स्टूडेंट्स को। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट आपका वर्ल्ड बैंक और आपका 500 मिलियन का लोन। और याद रखना किस लिए दिया गया है, कभी पता लगे वर्ल्ड बैंक आया और लिखा था 250 वही चिपका के आ गए, तो याद रखना कि किस लिए दिया गया है, for strengthening school education in India, इसलिए दिया गया है, ठीक है। वो था किसके लिए था आपका?
हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। चलिए वो भी तमिलनाडु के अंदर था बिल्कुल, ठीक है, याद रखना। 1.5 मिलियन स्कूल्स को बेनिफिट करेगा और आपके 10 मिलियन टीचर्स को बेनिफिट, तो इतना बेनिफिट ये प्रोवाइड कराने वाला है। अब आपका स्टार्स प्रोग्राम स्टार्ट कब हुआ था? 1994 में आपका स्टार्स प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था, ठीक है दोस्तों। क्या हुआ था आपका स्टार्स प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था 1994 में, for strengthening public school education and to support the country's goal of providing education for all. तो दोस्तों इतना अच्छा मोटिव है इस प्रोग्राम का। कौन से प्रोग्राम का? आपके स्टार्स प्रोग्राम का। और ये स्टार्ट किसने किया था? आपके वर्ल्ड बैंक ने इसको स्टार्ट किया था। अब ये कौन है आपके फोटो में, जल्दी बताओ ये कौन है, जल्दी से बता दो फटाफट, ये तो आपको पता होना चाहिए कौन है ये, ठीक है। पीछे वर्ल्ड बैंक भी लिखा है, चलो हिंट मिल गया, कौन है ये? ये वर्ल्ड बैंक के सीईओ कौन है? डेविड मलपास जी। कौन है? डेविड मलपास है आपके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। लैजरस चकवेरा, कौन दोस्तों? लैजरस चकवेरा, याद रखना क्वेश्चन बनेगा पक्का पक्का, एक क्वेश्चन इसमें से बन गया मान लो अभी, एक नंबर आपका पक्का हो गया। Lazarus Chakwera wins president election in Malawi. दोस्तों कहाँ पे? मालावी में इन्होंने प्रेसिडेंट के इलेक्शन जीत लिए। अब मालावी की कुछ स्टैटिक फैक्ट देखो, मालावी की कैपिटल क्या है? लिलोंगवे, करेंसी है क्वाचा। एक लाइन में याद रखना, मालावी लिलोंगवे क्वाचा, क्या? मालावी लिलोंगवे क्वाचा। प्रेसिडेंट आपके लजरस चकवेरा अभी बने हैं, ठीक है, याद रखना। और ये आपका क्या फ्लैग किसके लिए? आपके मालावी के लिए फ्लैग है। दोस्तों अगर आप चाहते हो इसमें और भी स्टैटिक फैक्ट लाऊं तो उसकी अलग से वीडियोस प्रोवाइड करवा दूंगा, बट इसके अंदर हम सिर्फ current affairs रखेंगे, क्योंकि क्या होता है अब मैं स्टैटिक भी याद कराऊंगा इसके अंदर और आपको अलग से करंट अफेयर भी पढ़ाऊंगा, सेशन भी लंबा होगा, आपका टाइम भी वेस्ट होगा और आपको कुछ याद भी नहीं। कुछ चैनल्स पे क्या हो रहा है साथ ही स्टैटिक, मैं क्या देखता हूँ कि जितनी भी प्रॉब्लम मैंने फेस करी है आप वो प्रॉब्लम्स ना फेस करो, आपको सब कुछ मिल जाए और आप इजीली पढ़ाई करो और सिलेक्शन ले पाओ, ठीक है। तो इसलिए इसमें सिर्फ करंट अफेयर रखते हैं वीडियो के अंदर हम, बाकी अगर आपको स्टैटिक चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपको स्टैटिक की वीडियोस अलग से जो इन्फॉर्मेशन चाहिए कहोगे कि ये कंपाइल करके दे दो तो उसकी वीडियो भी बन जाएगी, बस कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना एक बार जाकर, ठीक है। पूरी की पूरी असिस्टेंस मिलेगी, कोई भी इगोइस्टिक इशू नहीं होंगे चैनल के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये न्यूज निकल के आती है आपके प्यारी देवभूमि उत्तराखंड से। कहाँ से? उत्तराखंड से। जो उत्तराखंड का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने डेवलप करा है इंडिया का फर्स्ट लाइकेन पार्क। क्या आपका फर्स्ट लाइकेन पार्क डेवलप करा है किसने? उत्तराखंड ने। किसने करा है? उत्तराखंड ने। और कहाँ पर करा है? इन कुमाऊं मुंसियारी पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट। क्या? पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में आपका कुमाऊं मुंसियारी रीजन में इसको डेवलप किया गया है। दोस्तों जो आपके लाइकन्स होते हैं ना, ये सिर्फ वहां मिलते हैं जहां पर पॉल्यूशन नहीं होता, ठीक है। जीरो लेवल ऑफ पॉल्यूशन होगा तभी आपके लाइकन्स फाउंड होंगे किसी भी एरिया में, तो इसलिए इनको कहा जाता है बेस्ट बायो इंडिकेटर्स। क्या कहा जाता है? बेस्ट बायो इंडिकेटर्स बोला जाता है, ठीक है। किसको? आपके लाइकन्स को, ठीक। अब आपके उत्तराखंड के स्टैटिक फैक्ट देख लो, बहुत सारे फैक्ट हैं, अच्छे से याद करना इनको। जो आपका फॉर्मेशन है, क्या है फॉर्मेशन, वो कब है? नाइन्थ नवंबर 2000 को। कब है? नाइन्थ नवंबर 2000 इसका फॉर्मेशन डे है दोस्तों, याद रखना। और नाइन्थ नवंबर 2000 नया नया स्टेट है। इससे नया स्टेट कौन सा है? तेलंगाना। कौन सा है? तेलंगाना। इसके सीएम है कौन? त्रिवेंद्र सिंह रावत। आपके उत्तराखंड के सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। कौन है दोस्तों? त्रिवेंद्र सिंह रावत आपके सीएम है। किसके लिए? उत्तराखंड के लिए। किसके लिए? उत्तराखंड के लिए। गवर्नर है आपकी बेबी रानी मौर्य। दोस्तों कौन है इसकी गवर्नर? बेबी रानी मौर्य आपकी गवर्नर है। किसके लिए? जल्दी बताओ। उत्तराखंड के लिए। अभी तो पढ़ रहे हो ना, भूलो मत इतनी जल्दी, कहाँ खो गए, ख्यालों में मत खो किसी के, वरना एग्जाम रह जाएगा। तो आपका इसकी जो कैपिटल है वो क्या है? गैरसैंण। अभी इसको हाल ही में क्या दिया गया आपका, क्या स्टेटस दिया गया कैपिटल का? कौन से कैपिटल का? समर कैपिटल का। और ये फिफ्थ स्टेट बना है जिसकी डुअल कैपिटल है, ठीक है। ये नहीं कह रहा है ऐसी कैपिटल बनी है जिसको डुअल स्टेट है, ऐसा स्टेट है जिसकी डुअल कैपिटल है। कौन से नंबर का? फिफ्थ। बाकी के चार कौन से? कमेंट सेक्शन में जल्दी से ड्रॉप कर दो फटाफट अभी सर्च करके, वरना भूल जाओगे फिर। चलो देहरादून क्या है इसकी विंटर कैपिटल, देहरादून क्या है इसकी विंटर कैपिटल। डिस्ट्रिक्ट कितने? थर्टीन डिस्ट्रिक्ट है। कितने दोस्तों? थर्टीन डिस्ट्रिक्ट है। इसके अंदर एरिया इसका fifty three thousand four hundred and eighty three square kilometre, कितना? तिरपन हजार चार सौ तिरासी square kilometre. Area wise rank करता है आपका नाइनटीन। कितना दोस्तों? नाइनटीन रैंक करता है। कितना रैंक करता है? नाइनटीन। याद रखना कितना? नाइनटीन रैंक करता है, ठीक है। ये आपकी प्यारी बेबी रानी मौर्य, ठीक है। इनकी फोटो हम बहुत दिन से लेकर नहीं आए थे, नाम नाम आ रहा था, तो आज देख लो कौन है। ये आपकी बेबी रानी मौर्य जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। साउंड ओके चल रहा है टेक्निकल टीम? ठीक है, थैंक यू, थैंक यू. चलो नेक्स्ट आपका प्रोजेक्ट प्लेटिना। दोस्तों कहाँ हुआ है ये? महाराष्ट्र में लॉन्च हुआ है। क्या आपका प्रोजेक्ट प्लेटिना? क्या नाम है इसका? प्रोजेक्ट प्लेटिना। दोस्तों याद रखना कौन सा प्लेटिना, बाइक मत समझ लेना, बुम बुम नहीं, प्लेटिना एक प्रोजेक्ट है। कौन सा प्रोजेक्ट है? World's largest plasma therapy. दोस्तों प्लाज्मा थेरेपी के ऊपर प्रोजेक्ट है। अब इससे ही एक मिलती जुलती न्यूज आई थी आपकी कल। कौन सी न्यूज थी दोस्तों? दिल्ली में क्या बनने वाला? प्लाज्मा बैंक बनने वाला। क्या बनने वाला? Plasma bank. और आपका महाराष्ट्र भी पीछे नहीं रहा, वो भी कहता है कि हम भी आगे बढ़कर आएंगे। और इन्होंने क्या लॉन्च करा? आपका प्रोजेक्ट प्लेटिना लॉन्च करा है। क्या लॉन्च करा? प्रोजेक्ट प्लेटिना लॉन्च करा है, ठीक है दोस्तों। तो स्टेट गवर्नमेंट कितने देने वाली है? 16.65 करोड़ से देने वाली है इस प्रोजेक्ट को। कितने? 16.65 करोड़ रुपीस देने वाली है इस प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है। इतना याद रखना, स्टैटिक फैक्ट अभी बताए थे, दोबारा बताकर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। दोस्तों ये बता दो ये क्या है, इसके ऊपर 9/11 अटैक भी हुए थे, नाइन, नाइन इलेवन थे, छब्बीस ग्यारह थे, जल्दी बताओ कौन से थे, वो आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, मैं तो हो गया कंफ्यूज। चलो ये क्या है, ये आपका है क्या, जल्दी से ताज होटल। क्या है ताज होटल। और ये क्या आपका गेटवे ऑफ इंडिया। अगर महाराष्ट्र की बात करें और गेटवे ऑफ इंडिया ना घुमा के लाऊं तो दोस्तों अच्छी बात नहीं होगी, तो आपको घुमा दिया क्या गेटवे ऑफ इंडिया, और साथ के साथ फाइव स्टार नहीं सेवन स्टार होटल है। कौन सा याद रखना, सेवन स्टार होटल है आपका ताज होटल। तो सेवन स्टार होटल में भी आपको घुमा दिया, वो अलग बात है, चाय नहीं पिलाई वो आप खुद पी लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Madhya Pradesh to launch kill corona campaign. दोस्तों महाराष्ट्र ने प्लाज्मा क्या थेरेपी के लिए प्लेटिना प्रोजेक्ट चलाया है, दिल्ली वालों ने क्या प्लाज्मा बैंक खोला। अब जो आपका मध्य प्रदेश है ये कैसे पीछे रह सकता है, इसने एक कैंपेन लॉन्च करा है जिसका नाम रखा गया किल कोरोना। क्या नाम रखा गया? किल कोरोना नाम रखा है इस कैंपेन का। किसने? मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने क्या नाम रखा है? किल कोरोना। किस लिए? To control the spread of COVID nineteen in the state. तो दोस्तों जो आपका कोविड नाइन्टीन फैल रहा है उसको रोकने के लिए क्या स्टेट के अंदर चलाया जाना है किल कोरोना कैंपेन। अब ये क्या करेगा? डोर टू डोर सर्वे करेगा। किसका? कि आपके कहीं कुछ गलत काम या फिर किसी को कोरोना तो नहीं हो गया, ठीक है, ये सब चेक करेंगे डोर टू डोर सर्वे कर कर। आपका मध्य प्रदेश का स्टैटिक फैक्ट देख लो, सारे के सारे स्टैटिक फैक्ट कवर करा देता हूँ। सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान। कौन है? शिवराज सिंह चौहान। दोस्तों स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, इतनी गर्मी है, हमारी टेक्निकल टीम बिना एसी बिना पंखे के खड़ा कर देती है वीडियो बनाने के लिए। टेक्निकल टीम दया करो। चलो गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। और इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है दोस्तों, किसका? जल्दी से बता दो, कल ही बताया न्यूज के अंदर। जल्दी बताओ आनंदीबेन पटेल को कहाँ का एडिशनल चार्ज मिला है, जल्दी बताओ। अरे यार सो रहे हो क्या? मध्य प्रदेश का ही तो एडिशनल चार्ज इनके पास। और ये गवर्नर कहाँ की? ये आपकी गवर्नर है उत्तर प्रदेश की। कहाँ की है? उत्तर प्रदेश की। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल है। आपकी डिस्ट्रिक्ट है इसके अंदर 52। कितने डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों? 52 डिस्ट्रिक्ट है आपके मध्य प्रदेश के अंदर। एरिया इसका three lakh eight thousand three hundred fifty two square kilometre. दोस्तों कितना? तीन लाख आठ हजार तीन सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर है, या फिर वर्ग क्या किलोमीटर, याद रखना। और एरिया वाइज रैंक करता है कितना? सेकंड। एरिया वाइज कितना रैंक करता है? सेकंड। अपनी प्यारी हिंदी भी बोलनी चाहिए दोस्तों, बहुत अच्छी लैंग्वेज है। Three lakh eight thousand three hundred and fifty two square kilometre. चलिए ये बता दो ये कौन सा टेम्पल है, जल्दी बताओ ये कौन सा टेम्पल है। सोमनाथ टेम्पल है या और कोई सा टेम्पल है? मुझे नहीं पता, आप बताओगे कमेंट सेक्शन में लिखकर ये कौन सा टेम्पल है। बट ये है आपका मध्य प्रदेश के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। India signs pact with Bhutan. तो दोस्तों भूटान के साथ क्या करा, एक पैक्ट इन्होंने साइन किया। किसने? हमारे प्यारे देश भारत ने। किसके साथ? किसके साथ? भूटान के साथ। फोर किसके लिए? 600 मेगावाट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। दोस्तों हाइड्रो इलेक्ट्रिक क्या होता है? जो आपका एक डैम बनाया जाता है, डैम से पानी गिराएंगे, टरबाइन चलेगी, टरबाइन से क्या बनने वाली है? बिजली बनने वाली है। तो इतना तो पता होगा बच्चे हो, नहीं बच्चे तो नहीं हो आप, एस्पिरेंट हो बहुत तगड़े वाले, ठीक है, और आप एग्जाम भी क्लियर करने वाले हो इस साल के अंदर, ठीक। जो आपका 600 मेगावाट का हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो कहाँ पर? भूटान के अंदर बनेगा, ठीक है। जॉइंट वेंचर है किस किस का आपका? खोलोचू, खोलोचू हाइड्रो एनर्जी लिमिटेड का और भूटान गवर्नमेंट का। किसका? भूटान गवर्नमेंट का, ठीक है दोस्तों। इन दोनों का जॉइंट वेंचर है। और भूटान की अब कैपिटल बता दो जल्दी से, थिम्पू। क्या है? थिम्पू इसकी कैपिटल है और करेंसी क्या है? नगुलत्रम। एक लाइन में याद रखो, भूटान थिम्पू नगुलत्रम। दोस्तों क्या करना है, एक दिन बैठना, ठीक है, लिस्ट निकालना सारी की सारी कैपिटल करेंसीज की, ठीक है, इतना काम करा।
उसके बाद रोज 10 कैपिटल के, रोज 10 कंट्री कैपिटल के आपने क्या करना है, रट्टे लगाने बैठ के, क्या करना है, एक लाइन में रट्टे लगाने हैं, ठीक है। 20 मिनट में आपको याद हो जाएगी। ऐसे करते करते आपको ना 90% ऑफ द कंट्री और कैपिटल आपकी बिल्कुल टिप्स पे होंगी, ठीक है। इतनी अच्छी टिप दी है, इस बात पे लाइक कर दो चैनल को। चलो पीएम कौन है, लोते शेरिंग। कौन है, लोते शेरिंग। अब एक स्टैटिक फैक्ट देख लो और जापान इसके भूटान के बारे में। तो भूटान क्या है, becomes world's first carbon negative country. दोस्तों कार्बन निगेटिव क्या होता है, आपने कार्बन इमर्जिंग कंट्रीज तो सुना होगा, कार्बन निगेटिव कंट्री वो होती है जिसका कार्बन एब्जॉर्प्शन ज्यादा है उसके प्रोडक्शन से। तो ये इतना कार्बन प्रोडक्ट प्रोड्यूस नहीं करते जितना ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो इनके यहाँ पे ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है और इनका जो कार्बन फुटप्रिंट है बहुत ही ज़्यादा कम है। तो आप जो भेज रहे हो ना वो कार्बन भी ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। साउंड ठीक है, चलो आपकी पॉप स्टार बेयोंस, क्या नाम है इनका, pop star, pop star Beyonce, sorry pop star Beyonce, क्या नाम है, इनको देख के जबान फिसल गई। पॉप स्टार बेयोंस कौन है, पॉप स्टार बेयोंस इनका नाम है, ठीक है। लड़कों पढ़ाई पे ध्यान दो फटाफट। ऑनर्ड विद कितना, बीईटी 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड। तो दोस्तों कौन सा बैट 2020 का ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड किसको मिला आपके, पॉप स्टार बेयोंस को। किनको मिला है, पॉप स्टार बेयोंस को मिला है। Awarded for long standing philanthropic work with BeyGood foundation. क्या बेगुड फाउंडेशन के साथ इनका काम था। अब फिलोंथ्रोपिस्ट कौन होता है दोस्तों, पहले भी बताया था, कोई भी आपने क्या चैरिटी का काम करना है और अपने पैसे आप उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो, मतलब कि डोनेट कर रहे हो, तो आपको क्या बोला जाएगा, एक फिलेंथ्रोपिस्ट बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा, फिलेंथ्रोपिस्ट। तो इनका जो एफर्ट था, इन्होंने हैशटैग चलाया था जिसका नाम क्या था, I D I D my part. क्या, I D I D my part. अब कुछ और प्रोनाउंसिएशन है तो आप करके बता देना, क्योंकि मैंने एक जो हैशटैग है इसको फॉलो नहीं किया। Hashtag I D I D my part, ये क्या था, एक मोबाइल टेस्टिंग इनिशिएटिव था। क्या है, मोबाइल टेस्टिंग इनिशिएटिव था, ठीक है दोस्तों। ये आपकी कौन, पॉप स्टार बेयोंस। कौन है, पॉप स्टार बेयोंस। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉर्मर जर्मन फुटबॉलर, आपके जो जर्मनी के फुटबॉलर है जिनका नाम क्या, मारिया मारियो गोमेज। क्या नाम है इनका, मारियो गोमेज नाम है। फोटो देख लो, ये कौन है आपके, मारियो गोमेज है। और ये स्पॉन्सर करें किसको, प्यूमा को, और किसको, मर्सिडीज को। हमने भी कर दिया फ्री में, ठीक है, हमें तो ये अठन्नी देने नहीं वाले। रिटायर्ड फ्रॉम स्पोर्ट्स, तो अब इन्होंने स्पोर्ट्स से क्या ले लिया, अपना पूरा का पूरा संन्यास ले लिया, जैसे कि आपके प्यारे महेंद्र सिंह धोनी जी ने ले लिया है आपका स्पोर्ट्स से संन्यास, ठीक है। अब इसके स्टैटिक फैक्ट देखो, जर्मनी की कैपिटल क्या है, बर्लिन, और करेंसी है यूरो। क्या है, Berlin euro, Germany Berlin euro, Germany Berlin euro. दोस्तों रट्टे लगा लो मंत्र की तरह, ठीक है, जैसे गायत्री मंत्र याद है वैसे याद होना चाहिए, जर्मनी बर्लिन यूरो। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं अपनी। आज तो थका दिया ना, बहुत सारी न्यूज कर दी आज। कन्नड़ राइटर गीता नागभूषण, दया कर देता हूँ, लास्ट न्यूज है, ठीक है। कन्नड़ राइटर गीता नागभूषण, क्या नाम है इनका, गीता नागभूषण। इनका क्या हो चुका है, देहांत हो चुका है। क्या हो, सक-, हो चुका है इनका, देहांत हो चुका है। तो एक लॉस है हमारी कंट्री के लिए, हमारी एक प्यारी राइटर खो खो दिए हमने, ठीक है। बॉर्न कहाँ पे पैदा हुई थी? सवालगी विलेज, कहाँ पर? सवालगी विलेज, कलबुर्गी कर्नाटक, कर्नाटक में एक डिस्ट्रिक्ट है कलबुर्गी, उसमें हुई थी, उसमें भी कौन सा विलेज है आपका? सवालगी विलेज, ठीक है दोस्तों। अब इन्होंने चेयर किया था आपका क्या? सेवेंटी सिक्स अखिल भारत कन्नड़ साहित्य सम्मेलन, क्या? अखिल भारत कन्नड़ साहित्य सम्मेलन, कौन सा? सेवेंटी सिक्स, और ईयर क्या था उसका? उसका ईयर था 2010 और ऑर्गेनाइज किया गया था गडग में, कहाँ पे? गडग के अंदर इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है दोस्तों। Got honorary doctorate from Gulbarga university. दो, दोस्तों गुलबर्गा यूनिवर्सिटी से इनको डॉक्टरेट की उपाधि भी प्राप्त है। और इन्होंने सर्व किया है एज ए चेयरमैन कहाँ पर? कर्नाटक साहित्य अकेडमी में। कहाँ पर? कर्नाटक साहित्य अकेडमी में। कहाँ पर दोस्तों? कर्नाटक साहित्य अकेडमी। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इसलिए क्योंकि इनके पास इतना सारा क्या है डेटा है आपके कवर कराने के लिए एग्जामिनर को, ठीक है। तो कन्नड़ राइटर जिनका नाम क्या था? गीता नागभूषण। पूछ लेगा Geeta Nagabhushan belongs to which field, तो आपका राइटिंग या फिर ऑथर कुछ भी लिख के दे देगा, आपको लगाना है क्या राइटर थी वो, क्या थी राइटर। या फिर वो पूछ लेगा गीता, अगर ज्यादा ही हट गई उसकी तो पूछेगा Geeta Nagabhushan writes in which language, ठीक है, विच लैंग्वेज ऑथर या फिर राइटर लिख देगा, तो आपको बताना है कि वो कन्नड़ लैंग्वेज की ऑथर या राइटर थी, ठीक है दोस्तों। यह है गीता नागभूषण। इतनी अच्छी स्माइल दे रही है तो आप जल्दी से इस चैनल को क्या करोगे, सब्सक्राइब करोगे, ठीक है, आप भी कर दो फटाफट और अपने दोस्तों को बताओ यार, चैनल पे ट्रैफिक लेके आओ फटाफट, भर दो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक से। तो दोस्तों अगर आपको चाहिए इसकी पीडीएफ तो हमारे telegram channel पर जाइए, इसकी पीडीएफ लीजिए। रोज सुबह छः बजे आपका इसका प्रीमियर लग जाता है। आओ अपने दोस्तों को बुलाओ, चैट करो, न्यूज़ शेयर करो दोस्तों, जो करना है करो। इतनी मस्त चैटिंग चलने वाली है ना, व्हाट्सएप पे बहुत चैटिंग करते हो, इस पे कर लिया करो आकर, ठीक है। चैनल वीडियो को करो लाइक और शेयर जल्दी से कर दो और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। और वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत हाथ जोड़कर थैंक यू दोस्तों। दोस्तों अगर कोई भी आपको काउंसलिंग असिस्टेंस चाहिए तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हो, आपको इमीडिएट रिस्पॉन्स मिलने वाला है, ठीक है। हमारी टीम आपको रिस्पॉन्ड कर देगी एकदम, ठीक है। Till then bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए, अपने फैमिली मेम्बर्स का ध्यान रखिए। गुड बाय, राधे राधे दोस्तों।